अब मेरा विनम्र अनुरोध माननी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी से कि आप विशिष्ट जनों की सभा को संबोधित करें एवं हम सभी का मार्ग दर्शन करें हादर्णिय उप्राख्ट पती जी आदर्णिय स्पीकर महुदाय मंच पर विराजमान सभी वरिष्ट महानुभाव और 140 करोड देश्वासियों के प्रतिनिधी सभी मान्य सांसदगण आपको और देश्वासियों को गनेश्च तुर्थी की अनेक अनेक शुप पाम लें आज नए संसद भवन में हम सब मिल करके नए भविष्च का स्री गनेश करने जा रहे हैं आज हम यहां विक्सीद भारत का संकल्प दोहराना फिर एक बार संकल्प बद्ध होना और उसको परिपूर्ण करने के लिए जी जान से जुटने के इरादे से नए भवन की तरप्रस्थान कर रहे हैं सम्मानिय सभाग्रह यह भवन और उसमें भी यह सेंट्रल हॉल एक प्रकार से हमारी भावनाओं से भरा हुआ है हमें भावुग भी करता है और हमें हमारे कर्तव्य के लिए प्रेदित भी करता है आज हादी के पूर्व यह खंड एक प्रकार से लाइब्रेरी के रुप में इस्तिमाल होता था लेकिन बाद में सम्मिधान सभागी बैठक यहां शुरू हुई और उन सम्मिधान सभागी बैठकों के द्वारा गहन चर्चा विचाना करकर के हमारा सम्मिधान यहीं पर आकार लिया यहीं पर 1947 में अंग्रेजी हकुमत दें सत्ता हस्तांत्र किया उस प्रक्रिया का भी साक्षी हमारा यह सेंटर हॉल है इसी सेंटर हॉल में भारत के तिरंगे को अपनाया गया हमारे राष्ट्रगान को अपनाया गया और अइतिहांसिक अउसरों पर आजहती के बाद भी सभी सर्वकारों के दर्मियान अनेक अउसर आये जब दोनों सदनों ने मिल करके यहां पर भारत के भागे को घरने के पर विचार किया सहमती बनाई और निर्ड़ेपी किये 1952 के बाद दुनिया के करीब 41 राष्टा देख्षोने इस सेंट्रल हॉल में हमारे सभी मान्य संसदों को संबोधित किया है हमारे राष्टपती महोदयों के द्वारा 86 बार यहां संबोधन किया गया है बीते साथ दसकों में जो भी साथी इन जिम्मेवारियों से गुज्रे हैं जिम्मेवारियों को समाली है अनेक कानूनों अनेक संसोधन और अनेक सुधारों का हिस्सा रहे हैं अभी तक लोगसभाव और राजसभाव ने मिलकर करीब करीब चार हजार से दिक कानून पांस किये हैं और कभी ज़रूरत पड़ी तो जॉइंट शैसन के माध्यम से भी कानून पारित करने की दिशा में रनदिती बनानी पड़ी और उसके तहद भी दहेज रोगठाम कानून हो बैंकिंग सर्विस कमिशन बील हो आतंग से लड़ने के लिए कानून हो ये संयूकत सत्र में पास किये गए हैं इसी ग्रह में पास किये गए हैं